Welcome all. Idioms and phrases जो हम पांच पढ़ेंगे उनमें पहला है लॉफ इन वंस स्लीव्स, मन ही मन हंसना। दूसरा लुक ब्लैंक, हिंदी चकित होना। तीसरा फुट the bill, Hindi खर्च का भार उठाना। फिर फॉल फ्लैट, व्यर्थ जाना। और लास्ट फाइट साई, नजरें चुराना। समझते हैं इन पांचों को। लॉफ इन वंस स्लीव्स, इधर जिधर वंस होता है वहां पे सेंटेंस में हमें पोसेसिव प्रोनाउन का प्रयोग करना पड़ता है। यहाँ पे हमने किया है माई का, तो जो भी सब्जेक्ट होगा सब्जेक्ट के अनुसार जो भी प्रोनाउन आएगा उसका पोसेसिव प्रोनाउन का यूज करना होता है। नाउ तो वंस में बस यहाँ पे पोसेसिव प्रोनाउन एक यूज करना पड़ता है, बाकी देखते हैं। लॉफ इन वंस स्लीव्स, आप और भी ध्यान रखेंगे स्लीव नहीं होता है, स्लीव्स होता है। ये जो स्लीव्स लिखा है इसे आप हर केस में स्लीव्स ही रखेंगे। तो अब ये लॉफ इन स्लीव्स क्या होता है? लॉफ मतलब हंसना होता है और स्लीव्स मतलब क्या होता है? स्लीव्स मतलब आस्तीन होता है। आस्तीन, आस्तीन क्या? तो आप जब अपने कंधे से नीचे जो कपड़ा होता है बाह में, आपके कंधे से नीचे बाह में जो कपड़ा होता है उसे स्लीव्स बोलते हैं। आप हाफ स्लीव्स का शर्ट पहनते हैं जैसे हाफ शर्ट बोलते हैं, फुल स्लीव्स का शर्ट पहनते हैं फुल शर्ट बोलते हैं। ऐसे ही औरतें भी पहनती हैं। तो कंधे से नीचे का जो क्लोथ होता है बाह में उसे स्लीव बोलते हैं। तो अब क्या है, लॉफ इन स्लीव्स का मतलब मन ही मन हंसना कैसे हो रहा है, इसे समझने की कोशिश करते हैं। जैसे आपके सामने कोई आ रहा है और आप उसको देखकर आपको हंसी आ रही है, किंतु लिहाज के कारण से, चाहे उसे बुरा न लग जाए उस कारण से, या डर से, किसी कारण से उसके सामने आप नहीं हंस सकते, मन ही मन हंस रहे हैं, उसे बोलेंगे क्या हम, लॉफ इन वन स्लीव्स। और इस तरह जब हंसते हैं तो हम अपने सर को थोड़ा सा लेफ्ट या राइट घुमाते हैं और थोड़ा झुका लेते हैं, तो ऐसा लगता है कि हम मतलब स्लीव्स की तरफ हमारा चिन्ह होता है, तो इसलिए इसको बोलते हैं लॉफ इन वन स्लीव्स, मन ही मन हंसना होता है। तो मन ही मन हंसना नॉर्मली बिना गर्दन का मूवमेंट किए भी कर सकते हैं और गर्दन का मूवमेंट लेफ्ट राइट करके भी कर सकते हैं, इसलिए इसको स्लीव्स का यहाँ पे यूज किया गया है। अब है I laughed in my sleeves, मैं मन ही मन हंसा, एट his funny dress, उसके फनी ड्रेस पर। कोई फनी ड्रेस पहनकर आ गया है तो ड्रेस को देखकर ही हंसी आ रही है, तो इसका यूज किया हमने। और भी एक ध्यान रखेंगे, लॉफ के साथ हमेशा एक प्रीपोजिशन यूज होता है, वह है एट, इसलिए यहाँ पे एट किया गया है। Now another one that is look blank. Look blank मतलब चकित होना।
जब आपसे कोई ऐसा क्वेश्चन पूछता है जिसका आंसर आपको नहीं पता है, जैसे क्लासरूम में टीचर आपको खड़ा करके कोई प्रश्न पूछते हैं और उस वक्त आपके इमेज की बात है, तो जब प्रश्न पूछेंगे और आपको नहीं आएगा तो आपके चेहरे का जो भाव होगा, जो रिएक्शन होगा चकित होने वाला, उसे कहते हैं लुक ब्लैंक, चकित होना। राम लुक्ड ब्लैंक, राम चकित हो गया। When I ask the question, जब मैंने एक प्रश्न पूछा, जब मैंने एक प्रश्न पूछा तो राम चकित हो गया। हम लुक ब्लैंक का यूज कर लिए। Now foot the bill, यहाँ पे फुट का मतलब चुकाना समझ लीजिए। ऐसे कहीं लिखा नहीं मिल रहा है फुट का मतलब चुकाना होता है, लेकिन यहाँ पे चुकाना समझ लीजिए तो पूरा अच्छा समझ में आएगा। फुट the bill का मतलब होता है बिल चुकाना। बिल क्या होता है, हम कहीं खाते हैं चाहे कुछ खरीदते हैं तो जो बिल जनरेट होता है वो बिल होता है, तो उस बिल को चुकाना वही कहलाएगा फुट the bill. इसका हिंदी में बोलेंगे खर्च का भार उठाना। अब सेंटेंस में कैसे यूज किया, Reema has to foot the bill of the party. Reema को has to foot the bill मतलब बिल का भार चुकाना है, ऑफ the party, party का। रीमा को पार्टी के, चाहे पार्टी का, रीमा को पार्टी के बिल का भार चुकाना है। यहाँ पे फुट the bill हो जाएगा। ध्यान रखेंगे आप, बिल फुट the bill, हाँ ध्यान रखेंगे, फुट नहीं, फुट ही रखिएगा, फिट नहीं कर सकते आप इसको। इसमें आप केवल फुट का अगर वर्ब के रूप में यूज किया तो फुट का सेकंड फॉर्म फुटेड और थर्ड फॉर्म भी footed. Now fall flat, fall flat का मतलब होता है व्यर्थ जाना। अब यहाँ पे देखिए फ्लैट का मतलब क्या होता है, समतल। अब फॉल फ्लैट मतलब समतल गिरना। आप देखे होंगे ऐसे शेयर मार्केट में कि चाहे ऐसे भी आप पढ़े मैथ में, इधर आपका एज है और इधर आपका स्टेमिना है। स्टेमिना मतलब ताकत कहिए। तो जैसे जैसे एज बढ़ता है तो कुछ हद तक जाकर स्टेमिना फिर घटना शुरू होता है, और फिर किसी का बीमारी हुई तो स्टेमिना पूरा का पूरा नीचे आ जाएगा। तो यहाँ फ्लैट है, फिर गिरकर फ्लैट तक आ जाना, इसको क्या कहेंगे, फॉल फ्लैट, व्यर्थ जाना। मतलब इतना स्टेमिना बनाने से क्या फायदा जब फिर हम जीरो पे ही आ गए, इसको बोलते हैं व्यर्थ जाना। Now fight shy, fight shy मतलब नजरें चुराना। आप जानते हैं, एक वर्ड जानते हैं आप, केयर।
केयर के साथ क्या यूज करते हैं? टेक, टेक केयर। तो ऐसे ही शाई, शाई का मतलब होता है लज्जा। लज्जा के साथ एक वर्ब का प्रयोग करते हैं, वो है फाइट, मतलब हिंदी साफ नजरें चुराना, फाइट शाई। और भी ध्यान से देख लीजिए कि शाई के बाद कोई प्रीपोजिशन यूज करेंगे वो होगा OF, off. शाई के बाद ऑफ लगता है, तो कहीं कहीं फाइट शाई ऑफ भी लिखा मिलेगा और कहीं कहीं फाइट शाई भी मिलेगा, लेकिन सेंटेंस में यूज किया है तो ऑफ हमने डाल दिया है। We should not fight shy of our friends, हमें अपने दोस्तों से नजरें नहीं चुराना चाहिए, हिंदी इसका है। तो फाइट का मतलब यहाँ लड़ना नहीं होगा, यहाँ पे फाइट ही लगता है शाई के साथ वर्ब के रूप में। जिस तरह से केयर के साथ टेक ही लगता है, वैसे ही शाई के साथ फाइट ही लगता है, और हिंदी होती है दोनों को मिलाकर नजरें चुराना। तो आप ध्यान रखेंगे। हमने क्या पढ़ा? पांच। पहला laugh in one's sleeves, Hindi मन ही मन हंसना। दूसरा लुक ब्लैंक, चकित होना। फुट the bill, खर्च का भार चुकाना। फॉल फ्लैट, व्यर्थ जाना। और फाइट शाई, नजरें चुराना। Thank you very much.